हेलो दोस्तों, मैं रजत शुक्ला स्वागत करता हूं आपका एक और वीडियो में। पूर्वोत्तर रेलवे का आखिरकार लंबे समय से Vande Bharat Express की रेक का इंतजार शनिवार को खत्म हो गया। चेन्नई से चली रेक शनिवार को दोपहर ढाई बजे गोरखपुर पहुंच गई। प्लेटफॉर्म नंबर सात पर इसका निरीक्षण किया गया और इसे लोकोपेट में बाद में भेज दिया गया। अब निर्देश मिलते ही इसका ट्रायल किया जाएगा। रेक मिल जाने के बाद पूर्वोत्तर रेलवे प्रशासन तैयारियों में जुट गया है। हालांकि अभी इसका रूट और समय निर्धारित नहीं है, लेकिन प्रस्ताव के मुताबिक इसका रूट गोरखपुर से प्रयागराज वाया लखनऊ या अयोध्या हो सकता है। गोरखपुर से प्रयागराज के बीच Vande Bharat Express की शुरुआत सात जुलाई से हो सकती है। इस ट्रेन का रेक शनिवार को पहले से ही गोरखपुर पहुंच चुका है। मीडिया रिपोर्ट से मिली जानकारी के मुताबिक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी सात जुलाई को गोरखपुर में गीता प्रेस के कार्यक्रम में पहुंचेंगे। इस दौरान वह Vande Bharat Express को भी हरी झंडी दिखा सकते हैं। जानकारी के मुताबिक गोरखपुर से लखनऊ के बीच अयोध्या होकर Vande Bharat Express चलाने की योजना है। इस ट्रेन का रैक चेन्नई स्थित इंटीग्रल कोच फैक्ट्री में तैयार किए गए हैं। इन अत्याधुनिक कोचों में यात्री सुविधाएं भरपूर हैं। यह रेक शुक्रवार को चेन्नई से रवाना किया गया था, जो शनिवार दोपहर गोरखपुर पहुंच चुका है। पूर्वोत्तर रेलवे के अफसरों के मुताबिक ट्रेन शुरू होने के नोटिफिकेशन आना बाकी है। Vande Bharat Express का रूट गोरखपुर लखनऊ वाया अयोध्या होते हुए प्रयागराज हो सकता है। यह ट्रेन हफ्ते में छः दिन चलेगी। मिली जानकारी के मुताबिक ट्रेन का टेंटेटिव शेड्यूल तैयार किया जा चुका है। इस तहत गोरखपुर से यह ट्रेन दोपहर तीन बजे चलकर शाम सात बजकर बीस मिनट पर लखनऊ और रात दस बजकर पचास मिनट पर प्रयागराज पहुंचेगी। वापसी में प्रयागराज से सुबह छः बजकर बीस मिनट पर चलकर सुबह नौ बजकर पचास मिनट पर लखनऊ और दोपहर दो बजकर बीस मिनट पर गोरखपुर पहुंचेगी। पूर्वोत्तर रेलवे की पहली Vande Bharat express train Gorakhpur railway station के प्लेटफॉर्म नंबर एक से रवाना होगी। प्लेटफॉर्म नंबर एक स्थित कैबवे पर संबंधित कार्यक्रम आयोजित किए जाएंगे। सात जुलाई को गोरखपुर और कुशीनगर आ रहे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पूर्वोत्तर रेलवे की पहली semi high speed train Vande Bharat express को हरी झंडी दिखा सकते हैं। रेलवे प्रशासन ने कार्यक्रम की सफलता को लेकर अपनी तैयारियां तेज कर दी हैं। उद्घाटन समारोह से लगाया ट्रेन संचालन तक जिम्मेदारी संभावित विभागों को और अधिकारियों को सौंप दी गई हैं। Vande Bharat Express से जुड़ी कुछ अन्य खबरों की बात करें तो Vande Bharat Express Train को खींचते हुए एक पुराने इलेक्ट्रिकल इंजन का वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। इसे लेकर हंगामा मचने के बाद भारतीय रेलवे ने भी इस पर सफाई दी है। दरअसल 25 सेकंड के इस वायरल क्लिप में एक पुराने इंजन को Vande Bharat Express Train को खींचते हुए दिखाया गया है। मौके पर मौजूद स्थानीय लोग इस बारे में बातचीत करते हुए नजर आ रहे हैं। ये वीडियो कई लोग की ओर से सोशल मीडिया पे अलग-अलग प्लेटफॉर्म पर शेयर किया गया है। कुछ लोगों ने इस बहाने Vande Bharat Express Train की हाई स्पीड के दावों को लेकर सरकार की आलोचना भी की है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक यह वीडियो 22 जून को उत्तर प्रदेश के सकलडीहा रेलवे स्टेशन के पास शूट किया गया था। एक इंस्टाग्राम यूज़र ने सबसे पहले अपने इंस्टाग्राम अकाउंट पर इस घटना का वीडियो शेयर किया था। उन्होंने बताया था कि Vande Bharat Express Train को चेन्नई की इंटीग्रल कोच फैक्ट्री से पटना ले जाया जा रहा था। उन्होंने लिखा था, कि Vande Bharat Express में चालक दल का कोई सदस्य मौजूद नहीं था, इसीलिए इसे वैग नाइन क्लास के इंजन से खींचा जा रहा था। पूर्व मध्य रेलवे की ओर से इस वायरल क्लिप को लेकर जवाब दिया गया है। रेलवे ने ट्वीट करके बताया कि खाली कोचिंग रेक कमीशनिंग के लिए जा रही थी। रेलवे के अनुसार जब ट्रेन को शुरू में पटरियों पर लाया जाता है तो उसका रूट तय होने तक उसे दूसरे इंजन के जरिए खींचा जाता है। रूट तय होने के बाद ही किसी ट्रेन को उसके लोको पायलट और क्रू मेंबर्स की ओर से चलाया जाता है। इस बीच एक ऐसा ड्राइवर जो तय रूट से परिचित हो, वो इन परीक्षणों के दौरान ट्रेन को ऑपरेट करता है। Vande Bharat Express से जुड़ी कुछ अन्य खबरों की बात करें तो राजस्थान को तीन महीने बाद एक और Vande Bharat Express Train की सौगात मिल सकती है। यह राजस्थान की दूसरी Vande Bharat Express Train होगी जो राजस्थान के जोधपुर से गुजरात के साबरमती तक चलेगी, जिसके लिए तैयारियां भी शुरू हो गई हैं। जोधपुर से साबरमती के बीच चलने वाली इस ट्रेन की शुरुआत सात जुलाई से हो सकती है, जबकि चार जुलाई को इसका ट्रायल किया जा सकता है। जोधपुर से साबरमती के बीच चलने वाली यह ट्रेन पाँच स्टेशनों पर रुकेगी, जिससे लोगों को आने जाने में आसानी होगी। दोस्तों, आपको बता दें कि इससे पहले दिल्ली से अजमेर के बीच राजस्थान की पहली Vande Bharat Express Train की शुरुआत हुई थी। जोधपुर से साबरमती के बीच चलने वाली यह ट्रेन भगत की कोठी स्टेशन से हर दिन सुबह छः बजे रवाना होगी और दोपहर बारह बजकर पाँच मिनट पर साबरमती स्टेशन पहुंचेगी। इस दौरान ट्रेन पाली, फालना, आबू रोड, पालनपुर और मेहसाणा स्टेशन पर रुकेगी। ट्रेन छः घंटे पाँच मिनट में यह दूरी तय करेगी, जिससे जोधपुर से साबरमती जाने के करीब दो घंटे का समय कम होगा। पीएम मोदी सात जुलाई को इस ट्रेन का उद्घाटन कर सकते हैं। हालांकि अभी इस बात की जानकारी सामने नहीं आई है कि पीएम वर्चुअली उद्घाटन करेंगे या फिर जोधपुर आकर इसका ट्रेन का उद्घाटन करेंगे।